नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सेकर और सुवागताप सबी का हमारे यूटूब चैनल सिकर स्टडी पॉइंट पर दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सामाननी हिंदी के महत्पूर्ण परसनों को तो सामाननी हिंदी का दोस्तों यहाँ पर आपका टेस्ट होने वाला है वीडियो को अंतक जरूर से देखेगा दोस्तों आयोग जो भी दोस्तों हमारे सेलेवेस में टॉपिक दिये हुए हैं परसन दोस्तों वहीं से पूछता है और वहीं से पूछेगा भी अब दोस्तों क् को बता है सभी को बता है उस्तो बीस कोश्चिन आने हिंदी के अब उस्तो हो सकता है किसी टॉपिक से एक या दो परसन आ जाए या फिर उस्तो हो सकता है किसी टॉपिक से आयोग एक भी परसन ना उठाए अब हिंदी में भी दोस्तो जैसे उत्राखंड में भी अब उत्राख पूछेगा आधुनिक भारत का इत्यास में उतना खास कुछ निया था पुलिस परिक्षा में वैसे दूस्तों सभी जगह से परसन नहीं आ सकते न वरना आयो उस्तों क्या करता है सो परसनी की जगह एक घजार परसन पूछ देता और सभी टॉपिक से उस्तों परसन ले लेता अब लेकिन दोस्तों ये संभाव नहीं है आपको दोस्तों जो सलेवस है उसी अनुसार उस्तों अपनी तेयादे आपको करनी है तो हिंदी का दोस्तों इसमें आपका टेस्ट होने वाला है परसन दोस्तों इनी टॉपिक से बनने का दोस्तों बिल्कुल सलेवस के अनुसार पहला परसन दोस्तों बिल्कुल आसान है बहती गंगा में हात धोना का सही अर्थ है तो बहती गंगा में हात धोना का सही अर्थ है चातुर्री वृत्ति से काम निकालना अपना काम निकालना पूर्णी का कारी करना या फिर आउसर का लाब उठाना तो दोस्तों इसका से उत् अउसर का लाफ यह आपको उठाना है, अगला वर्षन है, निमन मैस से कौन सा युग में गलत है, दूस्तो अब पटवारी लेकपाल का एक्जाम है, ग्रिजेशन लेबर का उस तो एक्जाम है, तो इस तरह के वर्षन उस तो आपर बन सकते हैं, तो यहाँ पर उस तो लुट लाल, सासी बैकती, तो यह भी सही है, लुटिया डूपना, यानि कि सारा काम चौपट होना, यह भी सही है, तो इसका से उत्तर हो जाएगा, उस तो आपको यहाँ पर बताना है, उस तरह के परशन दूस्तो आ सकते हैं, एक्जाम में, तो यहाँ पर आपको बताना है, उप उत्तर हो जाए, उस तो यहाँ पर हमारा परवत के पास की भूमी को कहते हैं, उपत्तिखा, बोले तो option number D हो जागा, इसका बिल्कुल शटीक उत्तर, उपत्तिचा यानि कि परवत के पास की भूमी, और परवत सिखर पर इस्तित भूमी दोस तो उसे क्या कहते हैं, उसे कह यहां पर उपत्ति का परवत के पास की भूमी अगला पर हमारा प्राग एतिहासिक का अर्थ है तो इसका से उत्तर होगा तो यहां पर हमारा लिखित इतिहास के बात का या पहले का तो इन्हीं दो अपसमों तो टक्कर है तो पराग एतिहासिक का अर्थ हो जाएगा लिखित इतिहास के पहले का बोले तो आपसन नमबर डी होगा इसका बिलकुल से उत्तर हो जाएगा लिखित इतिहास के पहले का होगा पराग एतिहासिक का अर्थ अगला बरसने उस्तों उपसर्ग और परते ही हमारे सेलिवेस में साब साब दिया हुआ है तो यहाँ पर आपको बताना है एक से अधिक उपसर्गों से बना सब्द कौन सा है आलोचना, समालोचना, सहकारिया, सहुदर तो इसका से उत्तर हुआ उस्तों समालोचना अब दोस्तों इसका आपको दोस्तों पहले उपसर्ग दोस्तों इसमें आपको पहचानना है इसको दोस्तों टोड़ेंगे हम सम धन आ, धन लोचन, सम धन लोचन धन आ अब दोस्तों देखे एक उपसर्ग सम हो गया आ, लोचन आ अंत्रमा भी दुस्त्व आ है और बीस में भी दुस्त्व आ है तो इसमे दुस्त्व एकसे अधिक उपसरगूं से दुस्तॵ बना सब्द है समालोचना तो इसका से उत्र उट जाएगा यहाँ पर हमारा सामधन आधन लोचन दन आ तो अपसे नमर बी अगला ब्रशन है ब्योहार का सही संदी विच्छेद है और उस्तों इसमें संदी कौन सी होगी ये भी जबार दस्त ब्रशन है अगर आ जाए कि ब्योहार में कौन सी संदी है तो बहुत से बच्चे वहाँ पर सही नहीं कर पाएंगे तो इसका सेवत्र उस्तो पहले तो इसे देख लेते हैं संदी विच्छत कर लेते हैं ब्याउधन वहार कताई नहीं ब्याउधन वहार तो सीदे सीदे नहीं होगा इसका सेवत्र उका वीधन अवधन हार उस्तो यह जगा व्यहवार ओप्सन नमर ए अगर उस्टों पूछी जाए का संदी कौन सी होगी तब बताएंगे यण संदी, यण संदी दूस्तों, स्वर संदी का ही एक भेध है liberty option नमरे अगला वरसन है इसमें दुस्तों आपको बताना है कौन सा मिसरवाक्य नहीं है दुस्तों इस बार यहां से प्रशन दिरूर से पूछ सकता आयोग मिसरवाक्य नहीं है कौन सा दुस्तों मिसरवाक्य नहीं है यहां पर आपको बताना यह वही बच्चा है जिसे पहल ने मार जिसे आ गया एक विज्ञान गोश्टी हुई जिसमें अनेक वक्ता बोले जिसमें अनेक वक्ता बोले मैंने एक पुस्तक खरी दी जो नहीं है दोस्तो ये तीनू के तीनू जो है मिश्रवाक्की है वह परिसरमी ही नी वरन इमानदार भी दोस्तो वरन आ गया है अगर कहीं पर आपको और दिखाई दे किन्तू परंतू वरन बलकी दोस्तो ये सब होते हैं हमारे कौन से स्युक्त वाक्की बोले तो option बर सी हो जागा इसका से उतर पागे दोस्तो जो तीनू जो है मिश्रवाक्की है और जो ये सी वाला है ये है स्युक्त वाक्की अगरा बरसन है मुझे कल दो किलो लीची खरीदने है कोई तुरूटी नहीं तुरूटी पेज़ए दोस्तो इसमा आपको तुरूटी बतानी है कि कहाँ पर उस्तो किस भाग में किस option यहाँ पर तुरूटी है मुझे कल मुझे कल ठीक है कल को खरीदूंगा दो किलो मुझे कल दो किलो लीची खरीदने है अब दोस्तों लीची जो है ना लीची नगर कहा जाता है अब लीची दोस्तों जो है यह इस्तिलिंग सब्द है तो यहां पर खरिदने हैं यह दोस्तों यहां पर नहीं होना चाहिए यहां पर होना चाहिए तार मुझे दो किलो लीची खरिदनी है लीची खरिदनी है तो खर आना है कौनसा वाक की सुद्ध है बहुत से बच्चे दोस्तों इसमें गल्ती करेंगे पर आपको नहीं करना है उसने अपनी कमाई का अधिकांक भाग बिलगुल गलत यानि कि भाग खेने की ज़िर्वस नहीं है अधीकांग से कहे दिया तो उसमें अर्थ यहां पर छिपा हुआ है तो इसका सेवत्र जैगा उसने अपने कमाई का अधीकांगस गवा दिया लेकिन बहुत से लोग क्या करते हैं बोलने में कि चलेबस में साब साब दिया हुआ है वहां भी दुस्तों जब आपका चैन हो जाता है तो वर्तनी दुस्तों क्योंकि बहुत कुछ आपको करना होता है लिखना होता है तो वर्तनी दुस्तों जरूर से आपकी काम आएगी तो हिंदी सुद्ध वर्तनी का सब्द सुद्ध वर् बिल्कुल गलत है कहसे बच्चे इस तरह का पूजंञी की इसतर से होगा इस त्रूं incarसे कभी कभी भी कर दिया और ये भी लगा ज़ब है कि अंत्यागसरी ऊपशन में उया है अंत्याग स्कूल वर्तनी वाले सब्द काज चैन कीजिए दोस्तो इसमें भी असुद सुरी इसमें उस्तो असुद बताना आपको सुद नहीं भासकर वांग मैं जोचना या सोचनी अब वांग मैं दोस्तो देखने में बिल्कुल सही लग रहा बिल्कुल सही है अब भासकर और सोचनी पहुत से बच्चे क्या करेंगे इस तरह से करेंगे सोचनी लेकिन दोस्तो नहीं ये दोस्तो जो लिखा हुआ यहाँ पर सोचनी है ये बिल्कुल सही है भासकर दोस्तो यहाँ पर गलत है अब भासकर दोस्तो किस तरह से लिखा जाए प्रस्ड उसे बहर प्रस नहीं हो सकता अगली बार टपक जाए एक नीए दोस्तो 5 आल उत्प्रेक्ष्य आलंकार बोले तो आफसन दमर ए हो जागा इसका बेलेकोल बेलकुल स्रटीक उत्तर अगला परसने निमिलेकित मैस से कौन सा सब्दा लंकार नहीं दोस्तो इस तरह के परसनों को हम कई बार देख चुके हैं इस बार उस तो आपको इसमें बिलकुल गलती न क्या होगा फिर अर्था लंकार होगा अनुपरास यमक सलेश दोस्तों तीन जो往सब्दा लंकार हैं रूपग दोस्तों ऑफसन गीतावली, राम चरीत मानज या भक्तमाल दोस्तो मैंने आपको हिंदी की दूस्तो मात्र छे कलास देने को खाता लेकिन दूस्तो अभी श्रीकृष्न गीतावली किसकी रजना उस्तो फूचा गया था सूरदास तुलसी दास ऐसे ओप्सन बने थे तो दोस्तो यह पूचा ग तुल्सिदास की है गीता वली तुल्सिदास की है श्री कृष्ण गीता वली उस्तो ये भी तुल्सिदास की है भक्तमाल उस्तो ये तुल्सिदास की नहीं है भक्तमाल है नाभादास की हलागि उस्तो नाभादास सलेबस में नहीं है लेकिन जो और अनी एकजाम की त्यारी करते हैं वहाँ जरुड़ से परस्न टपक सकता है अगला वरस्न उस तो इस तरह से भी परस्न आ सकता है कि एक दोस्तो पक्ती दे दी बताईए कि यह किसकी है अग दोस्तो केसव दास हमारे सलेवेस में नहीं है एक ऑफसन तो खैर आपने रहत ले लिए कि एक ऑप्चरो ये तो नहीं होगा अब तीन ऑफसन उस तो सूर्दा सलेवेस में हैं कवीर हैं और तुलसी दास उस तो यह हमारे सभी सलेवेस में हैं अब तो यह आपको बताना की यह पक्ती दोस्तो किसकी है अब आपके मन में आएगा कि तुलसी दास ने राम की बारे में लिखा है राम चलित मानस तो आप तुलसी दास टिक कर देंगे लेकिन दोस्तो नहीं इसका से उत्र हो जाएगा यहाँ पर हमारा ओप्सन नमर बी दसरत सूतती हूँ लोक बखाना राम नाम का मरम है आना दोस्तो यह हो जाएगा कवीर दास के दोस्तो पक्ति अगला परसन है यहाँ पर उस्तो पत्र कारिता से प्रसन है निमिल्लिकित मैंसे किसके अंतरगत न्यूक्ती छुट्टियों की स्विकिर्टी तथा पद अगला परसन है निमिल्लिकित मैंसे लोकोक्ती कौन सी है अब चार आपके सामने अब आपको सोचना है लोकोक्ती नहीं है दोस्तो क्या होगा फिर जहिर से बात है कि लोकोक्ती नहीं है तो मोहावरा ही होगा आश्मान पर थूकना मोहावरा है गूलर का फूल होना मोहावरा है qode मैं खाज होना क्या बात उस्तो ये भी मोहावरा है यह जागा उल्टा-चोर-डाटे उल्टा-डाटे sem 0 cji sydney अब यहां से ईसन्वार पारशन नहीं पूछा गया था कि एक появ सब्द यहां से उत्हां पुर इस पुलीस प्रश्च्छ हमरें परशन एपश्न यहां सकता है वह राज किये धन उस तो या लोार पी श मिफ पूछा गया था वह वह राज किये धन जो किसानु को सहयतार्थ दिया जाता है उसके लिए उस्तो उचिक सब्द है यहाँ पर आपको बताना है रेण होगा अनुबंद होगा अनुगरा होगा यह तकावी होगा देखे दोस्तो जबरस्त प्रसने और जबरस्त और उप्षन इसके हैं तो वह कि धन जो किसानू को सहयतार्थ दिया जाता उस्तों उसे कहते तकावी ओप्षन नमर भी अगला वर्शन दोस्तों यहाँ पर बिलोम से उस्तों पर नहीं बनाता लेकिन अब बन सकता है बिलोम दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कौन सात तुरुटी पूर्ण है तो चार बिलोम उस्तो आपको यहाँ पर अभी के अभी याद होने वाले हैं समास का उस्तो संदी होता है क्या कता ही नहीं पहुसे बच्चे क्या करते हैं समास का बिलोम क्या लगा देते हैं वहाँ पर होता है संदी और संदी टिक करते हैं लेकिन आपको नहीं करना है समास का बिलोन उस्तो ब्यास होता है बिल्कुल सही है छर अक्षर ये भी सही है स्वल्पाईव चिराईव दूस्तो ये भी सही है आहार का उस्तो बिहार नहीं होगा आहार का उस्तो होगा निराहार आहार का उस्तो होगा क्या निराहार होगा तो बढ़ते हैं अगले वरसनी की तरफ आगला वरसन दुस्तो यहाँ पर आपको बताना है तुरंग का पर्याई वाची सब्द चुनिये तुरंग कई बार दुस्तो हम देख चुके हैं वाजी, कुरंग, सारदूलय, सस तो तुरंग का उस्तो ये परियावाची आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में आगे बढ़ते हैं उसने नहाकर भोजन किया, इस वाक्य में नहाकर निमनांकित मैंसे किस किरिया का उधराना दोस्तो यहां से परसन जरूर से बनता है, पूरुकालिक किरिया, द्युकर्मक किरिया, प्रिनार्थक किरिया, स्युक्ति किरिया, जरूरी ने यह परसन आई सी तर से आये, लेकिन इन से दोस्तो परसन बनने की पूरी-पूरी संभावना रहती है, पूरुकालिक किरिया से ख पूर्ण कर लिया और ततकाल उस्तों डूसरी किरिया करता जैसे देखे उसने क्या किया नहा कर भोजन किया पहले उसने नहा कर भोजन किया तो दूस्तों यह हो जाएगा पूरुकालिक किरिया जैसे मैं आप से कहूं कि सेखर चाय पीकर बैढ़ गया अब दूस्तों जब चा आके भुजन किया दोस्तों यह हो जाएगा पूरुकाली किरिया आप्शन वड़ी तो यह थे आज के मारे महतून परसने बांकि मिलते हैं बहुत जल्दे एक नई वीडियो में बिल्कुल दोस्तों पढ़ते रहिए जितना समय है जितना पढ़ सकते हैं तो मिलते हैं बहुत